Good morning students, welcome to my VidiyaHub Tutorials channel. जैसे कि आपको पता था क्वांट्स और रीजनिंग का क्रैश कोर्स स्टार्ट किया हुआ है। क्वांट्स के जो क्रैश कोर्स है उसमें चैप्टर्स अपलोडेड हो चुके हैं। ऐसे ही रीजनिंग में आपका जो चैप्टर्स है रीजनिंग के coding, decoding and blood relation already upload हो चुका है। ये CODING DECODING का पार्ट सेकंड है। इसमें आपकी जो टाइप्स रह गई थी पार्ट वन में डिस्कस करने वाली, ये वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। इसमें जो हमने पार्ट वन के अंदर अल्फ़ा न्यूमेरिक, न्यूमेरिक, ठीक है, अल्फ़ा न्यूमेरिक बोथ और अल्फाज ओनली, लेटर्स ओनली, इन सब के बारे में हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। ये आपका पार्ट सेकंड है जिसके अंदर हम मिक्स CODING की बात करेंगे कि मिक्स CODING किस तरीके से पेपर में आ सकती है। और जो ये CODING DECODING चैप्टर है ये आके आपके IBPS के लिए एग्जाम्स में आपके फोर टू फाइव क्वेश्चंस रहते हैं। फॉर अदर एग्जाम आपके स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम्स में आपके इसके थ्री टू फोर और टू थ्री क्वेश्चन इसके रहते हैं। That's very important chapter for you. एक एक जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। तो मिक्स CODING को ध्यान में रखते हुए फर्स्ट क्वेश्चन आपके बोर्ड पे है, आप देख सकते हैं। अब इसमें क्या गिवन है आपको, इसमें आपको नेम, ठीक है, ये आपको CODING गिवन है। CODING समझते हैं, लाइक आपको ये वर्ड्स गिवन है कि आर का मतलब एट है, ठीक है, और ए का मतलब वन है और टी का मतलब फाइव है। ये इसको कोड दे दिया गया है और आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है और इसमें आपको पूछा गया है कि आपने टाटा का कोड बताना है, E N T, T E A R and R A M, आपको इनके कोड्स बताने हैं। और ये कोड्स लेने कहाँ से हैं, जो हमें गिवन स्टेटमेंट है उनमें से कोड निकालने हैं। पहले जो अपनी CODING होती है ना उसको एक्यूरेसी से सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। उसमें मेन चीज़ ये रहती है कि CODING को जो आपको गिवन है उसमें से कोड्स निकाल के रख लो। जब कोड्स निकल जाते हैं तो विद इन अ सेकेंड्स आप अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब जिसमें से कोड देख लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं एन की CODING क्या गिवन है, सेवन, और अगर हम यहाँ भी एन देखें तो एन की CODING भी क्या है, सेवन है। यहाँ पे एन है, एन की CODING भी क्या है, सेवन है। इट मीन्स इस एन की CODING मुझे सेवन मिल चुकी है, ठीक है जी। यहाँ से एन कट गया, यहाँ से एन कट गया, यहाँ से भी एन कट गया। उसी तरीके से ए पे आ जाते हैं, ए की CODING वन है, यहाँ पे ए की CODING वन है, ए की CODING वन, ए वन, ए की CODING वन, ए की CODING वन और ए की CODING वन। हर जगह ए था और उसकी CODING क्या थी, वन। तो मैंने लिख दिया कि मेरे पास ए की CODING क्या आ गई है, वन आ गई है। सेम here एम की CODING टू, ठीक है, एंड देन एम की CODING टू, दो जगह एम था और उनमें एम की CODING क्या थी, टू थी। डन। नेक्स्ट ई, ई की CODING थ्री है, ई की CODING थ्री है, E is three, E is three, ठीक है, ऐसे ही ई की CODING क्या है, थ्री है। एंड सेम वे टी की CODING, टी की CODING यहाँ जो गिवन है दैट इज फाइव, टी की CODING फाइव और यहाँ पे टी की CODING भी क्या है फाइव और यहाँ पे टी की CODING भी क्या है फाइव। तो ऐसे मुझे जो टी की CODING मिली है दैट इज फाइव। ओके, सेम वे अब हम आगे चलते हैं। ई की CODING मुझे मिल चुकी है, ई टी की मिल चुकी है, यहाँ पे ई की मिल चुकी है, जे की है सिक्स, जे की है सिक्स, तो यहाँ पे हमने दे दी जे की CODING भी क्या है सिक्स।
सेम वे टी की कोडिंग मुझे मिल चुकी है यहाँ पे आर, ठीक है, आर पहले कहीं नहीं था तो यहाँ पे जो आर है वो क्या है, वो गिवन है एट। ये मैंने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है, क्वेश्चन में सॉल्व करके मैंने कोड्स निकाल लिए और उसको साइड पे लिख लिया। अब आपके जितने क्वेश्चंस हैं आप उनके कोड देखते जाएं और क्वेश्चन में पुट करते जाएं। जैसे कि टी ए टी ए, आपको पता है टी की कोडिंग आपने निकाली थी दैट इज़ फाइव, ए की coding one, again five, again one, T A T A, ठीक है। Same here E N T, E की कोडिंग क्या थी थ्री, एन की कोडिंग क्या है मेरे पास दैट इज़ सेवन, और टी की कोडिंग क्या है five. Next T E A R, T की कोडिंग है फाइव, ई की कोडिंग कितनी गिवन है दैट इज़ थ्री, ए की वन और आर की कितनी गिवन है eight. Next R A M, R की कोडिंग एट, ए की वन और एम की कितनी है टू। फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है जी, ये आपका सॉल्व हो चुका है। आप देखिए हमने किया क्या था, सिर्फ एक कोड निकाल के क्वेश्चन को पहले सिंप्लीफाई किया, फिर विद इन अ सेकेंड आप अपने जो क्वेश्चंस हैं उनकी कोडिंग को सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो कितना भी टिपिकल वर्ड हो, आप अपनी कोडिंग से उसका आंसर निकाल सकते हैं। सेम है, अब हम क्वेश्चन सेकंड सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके बोर्ड पे है, ठीक है, कि आपको कोडिंग गिवन है और आपको जो क्वेश्चन में बोला हुआ है वो कोड निकालना है लीफ का, ठीक है, लीफ का कोड निकालना है। अभी आपको लाइंस गिवन है और कुछ डिजिट गिवन है और इनको सॉल्व करने के बाद आपको लीफ का कोड निकालना है। कोडिंग में एक चीज़ ध्यान रखना, जब हम क्वेश्चन को कोडिंग ये चीज़ सिंप्लीफाई करेंगे, निकालना क्या है कभी उस पर ध्यान मत दो, ठीक है, क्योंकि जब आप कोडिंग सॉल्व कर लेते हो तो ऑटोमेटिकली उसका आंसर हमें मिल जाता है। जैसे कि आप देखें, मुझे चाहिए क्या लीफ, ठीक है, हम देख लेते हैं लीफ जो है वो एक इंडिविजुअल वर्ड है और किसी में लीफ नहीं गिवन है, ठीक है जी। देन अब इसका मतलब अगर किसी और में लीफ होता तो हम लीफ की कोडिंग देख लेते कि उनमें से कॉमन क्या है और उसमें से यहाँ से डिजिट देख के अपना आंसर निकाल लेते, ठीक है। बट यहाँ पे मुझे लीफ की कोडिंग में कोई और चीज़ नहीं गिवन, तो इट मीन्स मुझे ये दोनों चीज़ें सॉल्व करनी पड़ेगी। ये दोनों चीज़ें सॉल्व करूँगी तभी मुझे लीफ की कोडिंग मिलेगी। ओके, देन अब इस क्वेश्चन को करते कैसे हैं। सेकेंड वर्ड इज एंड, और आप देखिए कि एंड वर्ड और कहाँ है, और यहाँ है। इट मीन्स फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट में एंड है, तो ऐसा डिजिट जो दोनों में कॉमन होगा वो एंड का कोडिंग होगी। अब आप देखिए यहाँ पे जो आपको गिवन है दैट इज सिक्स कॉमन है, इट मीन्स एंड जो है वो क्या डिनोट कर रहा है, सिक्स को डिनोट कर रहा है। Good. Next is red. Red जो है वो देखिए आप फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट में कॉमन है, तो आपने सिर्फ और फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट देखनी है कि इनमें से कॉमन क्या निकल सकता है। अगर आप ध्यान से देखें तो इनमें कॉमन क्या था, फोर, तो मैंने यहाँ पे भी फोर लिख दिया और यहाँ पे भी फोर लिख दिया, ठीक है। अब बचा क्या, that is leaf. It means जो यहाँ पे बचा हुआ वर्ड है वही किसकी कोडिंग होगी, लीफ की कोडिंग होगी। तो आप बोल सकते हैं सेवन आंसर कि जो लीफ की कोडिंग है वो सेवन है। हम क्वेश्चन को आपको शॉर्टकट इनके जो यही रहते हैं कि आपको सिर्फ ये देखना है निकालना क्या है, और सेकेंडली अगर मुझे यहाँ पे लीफ कहीं और भी होता तो मैं डायरेक्ट उनकी CODING निकाल के आंसर दे सकती थी, बट मुझे इन दोनों को भी देखना है because leaf कहीं और नहीं है। तो पहले एंड का कोड सॉल्व किया, फिर रेड का किया, एंड then जो बचा हुआ कोड था वो हमने लीफ को दे दिया, राइट। इसी के साथ अब हम करेंगे third question. Okay, third question आपके बोर्ड पे है, क्वेश्चन देख सकते हैं, ये भी CODING का पार्ट है, CODING आपको इस ऐसे क्वेश्चंस में भी आ सकती है। क्वेश्चन देख लेते हैं। If sky is called sea, sea is called water, water is called cloud, cloud is called air and air is called river. ठीक है, ये मुझे CODING गिवन है कि जो स्काई है उसको सी बोला जाता है, जो सी है उसको वाटर बोला जाता है, जो वाटर है उसको क्लाउड्स बोला जाता है, जो क्लाउड्स है उसको एयर बोला जाता है, जो एयर है उसको रिवर बोला जाता है। ये मुझे CODING गिवन है। बट क्वेश्चन में क्या लिखा है, क्वेश्चन में लिखा है then what you do, what do we drink when thirsty. जब हमें प्यास लगती है तब हम क्या करते हैं, तब हम पानी पीते हैं। इट मीन्स वाटर इसका आंसर होगा। ठीक है, हम क्या ड्रिंक करते हैं, वाटर करते हैं, ये इसका आंसर होगा। अब हम CODING में चेक कर लेते हैं। CODING में लिखा है sea is called water and water is called cloud. अब क्वेश्चन में आपको CODING से ये देखना है कि इसका आंसर सी है, वाटर है या क्लाउड है। ठीक है, अब ध्यान से पढ़ना, sea is called water and water is called cloud. तो अल्टीमेटली हमें जाना कहाँ था, हमारा जो आंसर है वो वाटर तो नहीं है, क्योंकि वाटर की जो CODING है वो क्लाउड बोली गई है कि वाटर को क्लाउड बोला जाता है, पानी को बादल बोला जाता है CODING के हिसाब से। तो हमारा जो यहाँ आंसर होगा वो वाटर नहीं होगा, वो यहाँ पे क्या होगा, वो यहाँ पे क्लाउड होगा। ठीक है, दैट्स माय आंसर. ठीक है, यहाँ पे गलती से भी वाटर नहीं लिख देना या फिर सी नहीं लिख देना कि sea is called water, no. Water को क्या बोला जाता है, तो वाटर को क्या बोला जाता है, क्लाउड बोला जाता है। ठीक है, तो जो वाटर के अगले वाला है जिसको बोला जाता है क्लाउड, वही मेरा इसका आंसर होगा। ठीक है, देन इसी के साथ हम लेते हैं next question. Okay, now fourth question is, ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन की CODING आपके ब्लैक बोर्ड पे लिखी हुई है। The coding is, if air is called green, green is called blue, blue is called sky, sky is called yellow, yellow is called water and water is called white. ठीक है, ये आपको CODING गिवन है। CODING में आपको, अ, ऑलरेडी गिवन होगी। उसके बाद जो क्वेश्चन है वो क्या है आपका, what is the colour of clear sky. तो क्लियर स्काई का कलर कौन सा होता है? अगर आप देखें हमारा क्लियर स्काई का कलर ब्लू होता है, ठीक है, ब्लू। तो आंसर तो ब्लू आना चाहिए, बट हमने ये चेक करना है कि हमारी CODING में ब्लू को क्या बोला जाता है। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ बोला है green is called blue and blue is called sky. तो ब्लू को क्या बोला जाता है? स्काई बोला जाता है। ग्रीन को ब्लू बोला जाता है और ब्लू को क्या बोला जाता है? स्काई बोला जाता है। तो हमने जो ब्लू के नेक्स्ट जो बोला जाता है ब्लू को, हमें CODING, हमें आंसर था ब्लू, बट हमें इसकी CODING बतानी है, हमें ब्लू नहीं बताना। तो ब्लू की CODING जो है, ये CODING है, ये इसका कोड है, that is called sky. तो that is my answer. ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखना। What is the colour of sky? That is blue. But जो ब्लू की CODING है, blue is called sky, blue को स्काई बोला जाता है, इसलिए ब्लू की जो CODING है वो स्काई होगी। Sky is my answer. Now come to the next question. Fifth question आपके बोर्ड पे है। आपको कुछ वर्ड्स गिवन है, उनकी आपको CODING गिवन है और आपको ये बोला हुआ है कि what is the code of is and birth life. अलग अलग क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन नहीं है। अब हम देख लेते हैं हमें CODING कैसे गिवन है। देखो ये कोड्स हैं T I P A N M O S, इनका कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अगर आप इनमें कोई मतलब ढूंढो कि ओ जे का क्या मतलब होता है, डी ओ टी का क्या है, एन क्यों लिखा हुआ है, ये CODING है, इनका कोई मीनिंग नहीं होते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है bat me cloud, cloud is life, game me car, life और बर्थ। ठीक है, ये चीज़ें मुझे गिवन है। अब पहले इन ऐसे क्वेश्चंस को, ये मिक्स CODING का पार्ट रहता है, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको पहले सारी CODING सॉल्व करनी पड़ती है। जब CODING सॉल्व हो जाती है, जैसे कि IBPS के एग्जाम है, आईबीपी की, अ, IBPS के एग्जाम्स में जो आपकी CODING रहती है वो ऐसे के क्वेश्चंस रहते हैं और उसके जो क्वेश्चंस हैं वो अप्रॉक्सीमेट फोर टू फाइव क्वेश्चंस रहते हैं। ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगी क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं। अदरवाइज जब एक बार CODING सॉल्व कर लेते हो तो आप किसी भी तरीके के क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व कर सकते हो। ओके, अब करेंगे कैसे, इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाता है। Let start. B A T, आप ये देखें कि बी ए टी कहीं और भी है, नहीं है, कॉमन निकालते हैं। एम ई, एम ई कहीं और भी है, यहाँ है और यहाँ है। ठीक है, हमने इसको अंडरलाइन कर लेना है, यहाँ है और यहाँ है। ऐसा कोई वर्ड जो फर्स्ट और थर्ड में कॉमन हो, क्योंकि जहाँ जहाँ मी होगा उसी में ही हमें कोड देखने को मिलेगा। अब मी फर्स्ट और थर्ड में है तो सिर्फ फर्स्ट और थर्ड में ही कॉमन ढूंढोगे। तो common T I P, T I P, T I P है जो फर्स्ट और थर्ड में कॉमन है और तो कोई कॉमन नहीं है। It means हम यहाँ से टी आई पी को कट करके और यहाँ लिख देंगे कि जो मी का कोड निकल के आया है वो निकल के आया है टी आई पी। ठीक है जी, उसी तरीके से नेक्स्ट है क्लाउड, यहाँ है क्लाउड, यहाँ है क्लाउड और कहीं क्लाउड नहीं है। It means first और सेकंड में कॉमन ढूंढेंगे, फर्स्ट और सेकंड में कॉमन तो that is N और एन। It means cloud की जो CODING है वो है एन और एन।
करेक्ट सेम वे अब हम बात आते हैं, अब फ़र्स्ट देखिए, यहाँ पे मी का कोड भी मिल चुका है क्लाउड का कोड भी मिल चुका है। बचा क्या है? एम ओ एस ऑटोमेटिकली ये किसका कोड होगा? ये बैट का कोड होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि फ़र्स्ट लाइन मेरी कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है जी? Now come to the second line इस इस कहीं और नहीं है। ठीक है, आप इसको छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए। दैट इज़ लाइफ लाइफ कहीं और है। लाइफ एक सेकंड में है, एक फोर्थ में है। ठीक है? तो सेकंड और फोर्थ में आप कॉमन ढूंढिए। सेकंड में है ओ जे फोर्थ में है ओ जे तो इट मीन्स आप ये कह सकते हैं कि ओ जे जो होगा वो किसका होगा? वो लाइफ का होगा। ठीक है? अब हम सेकेंड लाइन को एक बार देख लेते हैं। इज़ रह गया। इन दोनों को CODING मिल चुकी है। इट मीन्स जो ये डी ओ टी है, ये किसका है कोड ये इसका कोड है। Clear now next to the third line that is give give कहीं और नहीं है। ऊपर सबको CODING मिल चुकी है तो ऊपर देखने का फ़ायदा ही नहीं है। तो गिव कहीं और नहीं है, ठीक है जी। कार कार भी कहीं और नहीं है, ठीक है। कार ऊपर भी नहीं, ऊपर तो CODING मिल चुकी है। इसी तरीके से अब अगर हम ये लाइन में देखें तो जो गेव है, गेव की CODING या तो बट होगी या डू होगी, या, ठीक है, नॉट कंफर्मेशन. उसी तरीके से कार जो है उसकी CODING या तो बट होगी या डू होगी, नॉट कंफर्मेशन, करेक्ट. नेक्स्ट आते हैं और और बर्थ में सबको CODING मिल चुकी है। इट मीन्स और एंड बर्थ का भी सेम ऐसे ही रहेगा, या तो वो नील है या वो टॉक है, या ये टॉक है या ये नील है, बट हमें कंफर्म नहीं है। ठीक है जी, हमारी जो CODING है वो सॉल्व हो चुकी है। नाउ क्वेश्चंस पे आप देख सकते हैं। Fifth question, what is the code of is. हमने CODING सॉल्व की हुई है। आप देखिए इसके ऊपर क्या लिखा है, D O T. It means हमें फर्स्ट का जो आंसर है वो क्या है, डी ओ टी। ठीक है जी, डी ओ टी, ये फर्स्ट का आंसर है। अब कुछ भी नहीं करना पड़ा, आपने CODING सॉल्व की हुई है, अब वहाँ से देख के डायरेक्ट आंसर लिखो। नाउ एक्स, ये है बी, बी में बोला हुआ है birth life, birth life. Birth की CODING या तो टिक थी या नील थी, कंफर्म नहीं था, बट लाइफ की जो है वो कंफर्म है। तो लाइफ की CODING हम ये कह सकते हैं कि ओ जे है, और ये जो है या तो टी ओ के होगा या फिर नील होगा। ठीक है जी, अगर तो आपको ऐसे के ऑप्शंस आते हैं, अगर आपको जो ऑप्शंस होते हैं वहाँ ये लिखा जाए आइदर टी ओ के और नील और साथ में ओ जे, अगर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है तो ये करेक्ट होगा। अगर ऑप्शंस में लिखा है टी ओ के नील ओ जे ओ जे, ठीक है, टी आई पी ओ जे और साथ में ए एन ओ जे, अगर ये आपको ऑप्शंस ये गिवन है, ठीक है, ध्यान से इस चीज़ को समझना, अगर ऑप्शंस ये गिवन है, ये गिवन नहीं है, सिर्फ ये ऑप्शंस गिवन है, तो आप क्या टिक लगाएंगे, और ई आपको क्वेश्चन गिवन है कांट बी डिटर्मिन्ड, ठीक है, जो लास्ट वाली ऑप्शन है वो आपको गिवन है कांट बी डिटर्मिन्ड। अब आप देखिए यहाँ पे टी ओ के और निल दोनों गिवन है और यहाँ पे कांट बी डिटर्मिन्ड भी है, तो इट मीन्स मेरा जो आंसर रहेगा वो कांट, ठीक है, बी डिटर्मिन्ड पे रहेगा। इस चीज़ को ध्यान से समझना। ये चीज़ डिपेंड करती है आपके ऑप्शंस पे कि एग्जामिनर ने ऑप्शन कैसे दिए हुए हैं। अगर तो आइदर और वाला केस बना के अगर आपको दिया है तो you should tick first option. Otherwise अगर आपको वो नहीं गिवन है और आपको ऐसे तरह के ऑप्शंस गिवन है और हमें कंफर्म भी नहीं है कि यहाँ पे टी ओ के आएगा या एन आई एल आएगा, तो आंसर क्या होगा, कांट बी डिटर्मिन्ड। तो इसका आंसर क्या आएगा, कांट बी डिटर्मिन्ड इन ऑप्शंस के थ्रू। ठीक है, now come to the six question, वो भी कुछ नाउ, uh, सिक्स क्वेश्चन, ठीक है, ये भी फिफ्थ क्वेश्चन के जैसे ही है। आपको कुछ CODING गिवन है और CODING को सॉल्व करके और आपने क्वेश्चन जो सॉल्व करने हैं वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। Question, what is the code of bat, what is the code of mat and kept the fish. ठीक है, ये हमने करना है। <clears throat> सबसे पहले कोड सॉल्व कर लेते हैं जैसे पहले किए थे। स्टार्ट विद फर्स्ट गुड, यहाँ पे गुड है, किसी और में भी गुड है, दैट इज फोर्थ। फर्स्ट और फोर्थ में गुड है तो हमने फर्स्ट और फोर्थ में ऐसा वर्ड ढूंढना है जो कॉमन निकल रहा हो। आप देख सकते हैं C O G C O J, it means C O J और सी ओ जे, ये इसका कोड मेरे को मिल चुका है। ठीक है जी। नेक्स्ट बर्थ, बर्थ यहाँ पे भी है, बर्थ और कहीं नहीं है। ठीक है, skip the word. Next is girl, girl यहाँ है, यहाँ है और कहीं नहीं है, तो हमने कुछ ऐसा ढूंढना है जो फर्स्ट एंड सेकंड में कॉमन हो। तो जो गर्ल है फर्स्ट और सेकंड में common, that is called D O P D O P, it means इसका कोड मुझे मिल चुका है, that is called D O P and D O P. Now birth, अब जो वी एन बचा है वो क्या होगा, बर्थ का कोड होगा। ठीक है, जैसे हमने पहले क्वेश्चन में किया था। द, द यहाँ पे है, यहाँ पे है और कहीं नहीं है, इट मीन्स ऐसा जो इन दोनों में कॉमन हो, that is U N and U N, ये यहाँ लिख देंगे। उसके बाद late, L A T E और कहीं नहीं है, इट मीन्स जो वर्ड बचा हुआ है मैट, वो इसका कोड हो जाएगा, तो हम बोल सकते हैं एम ए टी मैट जो है वो लेट का कोड है। Then after that kept and then first, ठीक है, ये फर्स्ट नहीं है, फिश है, सॉरी यहाँ पे फिश आएगा, F I S H E है। ठीक है, अब है यहाँ पे फिश, ठीक है, फिश यहाँ पे भी है, फिश यहाँ पे भी है, और इन दोनों में कोड क्या है, कॉमन है, नॉट नॉट, इट मीन्स इन दोनों की CODING भी क्या हो गई, नोट। देन केप्ट, यहाँ पे अकेला बच गया, इट मीन्स इसका मतलब क्या होगा, आर ई पी। और यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे बैट अकेला बच गया है और वर्ड भी अकेला बच गया है, यू एस, तो इसका मतलब इसकी CODING है यू एस। CODING सॉल्व करने के बाद ये विद इन सेकेंड आप इसको सॉल्व कर सकते हो। कैसे? अब बैट, बैट की CODING आपको पता है, दैट इज यू एस, आप टिक करोगे U S, that is your answer. ठीक है जी, ये आपका फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट और ये आपका थर्ड पार्ट। अब मैट है, मैट की CODING क्या था, दैट इज लेट। ठीक है, तो आप बता सकते हो लेट, ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट है केप्ट द फिश, तो केप्ट की CODING क्या है, केप्ट की CODING आर ई पी, इसके नीचे लिख देते हैं। डी की CODING क्या थी, यू एन, और फ़िश की कोडिंग क्या है? N O T that is solve ठीक है? तो कोडिंग देना सबसे इंपॉर्टेंट है कोड को सॉल्व करना इंपॉर्टेंट है। जब आप इस चीज़ को सॉल्व कर देते हो तो आप क्वेश्चन निकालने में बहुत कम समय लगाओगे, ठीक है? नाउ ऐसे ही हम एक और क्वेश्चन करेंगे that is last question okay the seventh question अब ऐसे ही कोड है, आपको सॉल्व करके कोडिंग देनी है, ठीक है? ये आपका क्वेश्चन जो है वो S B I P U में आ चुका हुआ है। सो आप क्वेश्चन को देखिए पहले। L I E B E P ये कुछ कोडिंग है कोडिंग्स आपको गिवन है, हम सीधा सॉल्व करते हैं, ठीक है? Then first is flower तो फ्लावर कहीं और भी नहीं है तो हम skip the word now come to the next word that is and and first में है और थर्ड में है। It means first और थर्ड में ऐसा जो कॉमन निकल रहा हो, ठीक है? That is E E P E E P तो आप बोल सकते हैं इसका कोड मुझे मिल चुका है that is E E N P now green green कहीं भी नहीं है, कहीं भी नहीं है, और रेड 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 और कहीं भी नहीं है, ठीक है? रोजेज एंड रोजेज ठीक है? सेकंड एंड फोर्थ तो आप देख सकते हैं common that is called E E H तो it means ई ई और यहाँ पे एच ये आपके आ गया ई ई एच ठीक है जी? अब वेजिटेबल्स भी कहीं नहीं है रेड भी और कहीं नहीं है, ना फ्लावर है, ना ग्रीन है। ठीक है, जितनी कोड्स निकल सकते थे हमने निकाल लिए। ठीक है, बाकी एक रह गया, जैसे कि ये वेजिटेबल्स है तो ये टिम जो बचा हुआ है, ये यहाँ आ गया। यहाँ पे रोड रेड है सॉरी ये किम है, ये किम यहाँ आ गया। आगे फ्लावर और ग्रीन का मुझे नहीं पता, या तो ये एल आई है, या ये ई बी है, या ये ई बी है, या ये एल आई है। तो ये आपके सामने क्वेश्चन क्वेश्चन देख लेते हैं। So question is what is the code of red आपको रेड का कोड बताना है। यहाँ जब हमने सॉल्व किया हुआ है तो रेड का कोड क्या है? K I M answer complete now second flower flower का कोड बताना है that is यही है, या तो एल आई या E B which is not clear अब इस क्वेश्चन का जो आंसर है it's depend upon your options अगर ऑप्शंस में आपको ऐसे गिवन है ऑप्शंस गिवन है, अगर आइदर एल आई और B E B E B ठीक है? तो ये ए ऑप्शन है। अगर यहाँ पे आपको एल आई गिवन है, यहाँ आपको ई बी गिवन है, ठीक है? यहाँ आपको नन ऑफ़ these given है, ठीक है? मैंने नन ऑफ़ these भी ऑप्शन रखी है। तो आप देख सकते हैं आइदर एल आई और बी इसी का आंसर ये बनता है, ठीक है? अगर हम इसमें थोड़ा सा मॉडिफाई कर दें और अगर हम इस चीज़ को हटा दें, अगर हमें ये नहीं गिवन इसके अलावा हमें ई ई पी गिवन है, ठीक है? और हमें ये गिवन है तो एल आई ई बी के बीच में अभी कंफर्मेशन नहीं थी it means इसका आंसर क्या होगा? नन ऑफ़ these या नन ऑफ़ these होगा या कांट बी डिटर्मिन ठीक है? तो हम इनमें दोनों में से डिटर्मिन नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये, क्योंकि या नन ऑफ़ these का मतलब भी क्या है? आइदर और और बी और वो तो ऑप्शन में नहीं है। It means या तो ये होगा या फिर कांट बी डिटर्मिन ठीक है जी? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ ठीक है, ये आपका सॉल्व हो चुका है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वेजिटेबल्स एंड रेड रोजेस पूरा गिवन है। ठीक है जी वेजिटेबल्स का मतलब है टिम एंड एंड की CODING है E E P red red की CODING गिवन है K I M and roses की CODING गिवन है E E H that is my answer ध्यान से देखना है ऑप्शंस को, अगर इतनी लंबी लाइन है तो ऑप्शंस को ध्यान से देख के टिक करना है, क्योंकि एग्जामिनर जैसे यहाँ पे ई ई एच है, वहाँ पे ई ई पी है, ठीक है, ऐसे थोड़े थोड़े क्लू आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए होते हैं। सो पूरे ध्यान से क्वेश्चन किस तरीके से लिखा है, CODING भी उसी तरीके से ही होगी, अपने ऑप्शंस को देख के टिक करना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उन बच्चों तक ये वीडियो पहुंचाएं जो घर बैठ के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं। So thank you.